Hey guys welcome to my channel और आज हम जानेंगे Bed Friend Series episode six के spoiler के बारे में, जो कि नेक्स्ट सैटरडे को आने वाला है। तो अ को उस दिन भी ओवर टाइम करना पड़ता है, जो किंग को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। और जब किंग को पता चलता है कि क्रिट ने अ को फिर से अपने कैबिन में बुलाया है तो वो वहाँ का बाहर जाने से मना करता है। पर वह कहता है क्रिट उनका बॉस है तो वो ऐसा नहीं कर सकता। इसलिए किंग वहाँ की बातों से गुस्सा हो जाता है और आ के सामने से चला जाता है। फिर अगले दिन जब आ और किंग ऑफ़िस जाते हैं तो उन दोनों में ज़्यादा बातचीत नहीं होता, क्योंकि किंग आ से क्रिट को लेकर नाराज़ था और आ किंग से उसके अरेंज डेट को लेकर। तो उस दिन भी क्रीट आ से ओवर टाइम करवाता है और सभी के जाने के बाद क्रीट आ को अपने कैबिन में बुलाता है। वह जाना तो नहीं चाहता था, पर वो और कर भी क्या सकता था। इधर किंग भी तभी वॉशरूम गया हुआ था, इसलिए वह ना चाहते हुए भी क्रीट के कैबिन में चला जाता है और किट से कहता है, आपको ग्राफिक डिज़ाइन के लिए और लोगों को हायर करना चाहिए, क्योंकि क्रीट वहाँ से ओवर टाइम काम करवाने के लिए माफ़ी मांग रहा था। कि तभी क्रीट वहाँ के थाई पे हाथ रख के कहता है, तुम बहुत अच्छे से काम कर रहे हो और तुम्हारे इस एक्स्ट्रा काम के लिए मैं तुम्हें एक्स्ट्रा पॉइंट भी दूंगा। पर वह का क्रीट की ऐसी हरकतें पसंद नहीं आते, इसलिए वो वहाँ से उठकर जाने लगता है कि तभी क्रीट वह का हाथ पकड़कर उसको खींचता है, जिस वजह से वह क्रीट के ऊपर गिर जाता है और क्रीट उसे कसकर पकड़ लेता है और जैसे तैसे खुद को क्रीट की से छुड़ा कर बाहर चला जाता है और वहाँ जाकर देखता है किंग उसका पार्किंग लॉट पे इंतज़ार कर रहा है। वह को देखकर किंग उससे पूछता है, तुम इस वक्त क्रीट के कैबिन में क्यों गए थे? वह कहता है, इससे तुम्हारा क्या मतलब है? तो किंग कहता है कि तुम दोनों रूम में अकेले थे। किंग की बातों से वह को लगता है कि किंग उसे और क्रीट को लेकर डाउट कर रहा है। तो वह गुस्सा होकर किंग से कहता है, अगर तुम मुझसे ऐसे ही बात करने वाले हो तो मुझे नहीं लगता कि हम दोनों दोस्त रह सकते हैं। इसके बाद वो दोनों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। ऐसे ही दस दिन बीत जाते हैं। दोनों एक दूसरे को देखते तो हैं पर बात नहीं करते। अचानक एक दिन संडे सुबह को आकर उसकी बहन थनखाओ का फ़ोन आता है, जो उससे कहती है कि उसका बॉस घर पे आया हुआ है। ये सुनकर वाकई समझ नहीं आता कि क्या हो रहा है, इसलिए वो जल्दी से अपने घर चला जाता है, जहाँ पर वो देखता है क्रीट उसकी मॉम के साथ बैठकर बातें कर रहा है। तो आ की मॉम उसको देखकर बहुत खुश हो जाती है और आ को लेकर क्रीट के बगल में बिठा देती है और आ से कहता है, क्या ये तुम्हारा नया हस्बैंड है? मैं इससे बहुत खुश हूँ, क्योंकि आ की मॉम समझ गई थी कि किट बहुत ही रिच है, तो किट की मदद से वो भी रिच हो सकती है। पर को उसकी मॉम की बातों का बहुत बुरा लगता है और उन दोनों के बीच में झगड़ा हो जाता है और आ की मॉम उससे कहती है कि आ उनकी लाइफ की सबसे बड़ी गलती है। तभी आ भी उसकी स्टेप फादर के बारे में उसकी मॉम को बता देता है, पर एज यूजुअल वो भरोसा नहीं करती, इसलिए आ वहाँ से चला जाता है। इस वक्त आ बहुत ही सैड था और अभी किंग भी उसके साथ नहीं था। इधर दोनों को ही अपनी गलती का रियलाइजेशन होता है। आ समझ जाता है कि किंग उसके लिए फिक्र करता है, इसलिए उसने उस दिन वो सब कहा था। किंग भी आ की मजबूरी को समझता है, इसलिए आ किंग को सॉरी कह के एसएमएस करता है और ये भी लिखता है कि अब वह किंग के साथ फ्रेंड्स विद बेनिफिट के रिश्ते में और नहीं रह सकता। इसके बाद वह अपना रेजिग्नेशन देकर किसी दूसरे प्रोविंस में जाकर रहने का मन बना लेता है। ओके गाइस, इस spoiler में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले spoiler के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।